Welcome back my basic class. तो पिछली क्लास में हमने आपको present perfect tance करना सिखाया था। अगर आपने वह video नहीं देखा है तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप चाहो तो वह video देख सकते हो। आज के इस video में हम आपको present perfect continuous tance banana सिखाएंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हम पहचानेंगे कैसे कि इस वाक्य में present perfect continuous tance है। तो यहाँ पर हमने पहचान लिखी है, जिन Hindi vakyon के अंत में Raha hai, Rahi hai, रहे हैं आदि शब्द आते हों और इन वाक्यों में कार्य जारी रहने का समय Diya hota hai, तो ऐसे वाक्यों में present perfect continuous tance होता है। जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ आपको, जैसे मोहन दो घंटे से गेंद खेल रहा है, तो उसमें रहा है आ रहा है और उसमें समय Diya hai दो घंटे, ठीक है। तो कार्य की शुरुआत का समय Diya hota hai और वाक्य के अंत में Raha hai, Rahi hai, रहे हैं आदि शब्द आते हैं, तो वहाँ पर present perfect continuous tance होता है। अब नियम है इसके, पहला नियम है इन वाक्यों में ekavachan Karta के साथ में sahayak kriya has been का प्रयोग करते हैं। यदि कर्ता ekavachan है तो sahayak kriya has been लगाएंगे, और यदि कर्ता bahuvachan है या फिर आई, वी, यू, दे इनमें से अगर कोई है तो sahayak kriya have been का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ekavachan के साथ में sahayak kriya has been और bahuvachan तथा आई, वी, यू, दे के साथ में sahayak kriya have been का प्रयोग करते हैं। अगला नियम है इनका, यदि वाक्य में निश्चित समय है तो निश्चित समय से पहले हम सिंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है, और अनिश्चित समय से पहले हम फॉर का प्रयोग करते हैं। तो ये कैसे पहचानेंगे कि आ, समय निश्चित है या अनिश्चित है? तो देखिए, निश्चित समय में घड़ी का फिक्स टाइम, कैलेंडर की फिक्स डेट और पहर यानी सुबह, दोपहर, शाम, रात, ये सभी जो है निश्चित समय में आते हैं। और फॉर में अनिश्चित समय होता है जिसमें टाइम या दिन हो सकते हैं। जैसे मान के चलिए मैं एक उदाहरण दूं, जैसे मोहन दो बजे से गेंद खेल रहा है तो वहाँ पर सिंस आएगी क्योंकि दो बजे घड़ी का फिक्स टाइम होता है, ठीक है, क्योंकि दो बजते हैं घड़ी में तो वहाँ पर सिंस आएगी। और अगर मैं कहूँ कि मोहन दो घंटे से गेंद खेल रहा है तो वहाँ पर फॉर आएगी क्योंकि दो घंटे बजते नहीं हैं, दो घंटे अनिश्चित समय होता है, ठीक है। तो निश्चित समय के लिए सिंस और अनिश्चित समय के लिए फॉर लगाते हैं। तीसरा नियम है, इन वाक्यों में मुख्य क्रिया की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ते हैं।
अब यहाँ पर हमने उदाहरण लिए हैं, तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला उदाहरण है मोहन दो घंटे से पढ़ रहा है। अब देखिए इसमें लास्ट में आ गया रहा है, तो रहा है तो ये present perfect continuous tance बन गया क्योंकि इसमें आ, समय दिया है पढ़ने का। तो मोहन ने दो घंटे पहले पढ़ना शुरू किया था और अभी तक उसका कार्य जारी है, यानी मोहन दो घंटे से पढ़ रहा है। तो इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ पर देखिए मोहन एक वचन है, तो पहले सबसे पहले यहाँ पर कर्ता मोहन है, तो मोहन की अंग्रेजी बनाएंगे मोहन। अब मोहन एक वचन है तो यहाँ पर sahayak kriya हम has been का प्रयोग करेंगे, मोहन has been, ठीक है, मोहन has been. अब इसमें मुख्य क्रिया है पढ़ना, तो पढ़ना की है रीड, आर ई ए डी, और मुख्य क्रिया में यहाँ पर हम I N G जोड़ते हैं, तो इसमें जोड़ेंगे I N G, ठीक है, मोहन has been reading. अब देखिए अब कब से पढ़ रहा है वो, दो घंटे से, तो दो घंटा यहाँ पर अनिश्चित समय है, और अगर दो बजे होता तो निश्चित होता, तो अनिश्चित समय के लिए यहाँ पर लगाएंगे हम फॉर, फॉर, फॉर दो घंटे की two hours, H O U R S, ठीक है। तो मोहन दो घंटे से पढ़ रहा है, तो मोहन, मोहन एक वचन है तो has been, read में I N G जोड़ा रीडिंग, और दो घंटा जो है आ, अनिश्चित समय है तो फॉर लगाया, और दो घंटे की टू आवर्स। अगला है हम आठ दिन से अंग्रेजी पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर ये बहुवचन है हम, तो यहाँ पर सबसे पहले करेंगे वी, और वी बहुवचन में आता है तो इसमें sahayak kriya लगाएंगे have been, we have been, ठीक है, we have been. अब मुख्य क्रिया इसमें पढ़ना, तो reading, we have been reading. अब समय है इसमें आठ दिन, और आठ दिन जो है आ, अनिश्चित समय है, तो यहाँ पर भी हम फॉर का प्रयोग करेंगे, for eight, sorry E I G H T, eight days, D A Y S. तो ये हो गया we have been reading for eight days. तो यहाँ पर अगला उदाहरण है पक्षी सुबह से चहचहा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए सुबह जो है निश्चित समय है, मैंने आपको बताया था कि घड़ी का फिक्स टाइम, कैलेंडर की फिक्स डेट और पहर, सुबह, शाम, दोपहर, रात, ये सभी निश्चित समय में आते हैं। तो यहाँ पर पक्षी की लगाएंगे हम birds, V I R D S, क्योंकि बहुवचन है बर्ड्स, और बहुवचन के साथ में sahayak kriya have been, have been, Birds have been. अब चहचहाना की है chirp, C H I R P, इसमें I N G जोड़ेंगे, चिर्पिंग। अब यहाँ पर देखिए समय है सुबह से और सुबह निश्चित, तो यहाँ पर हम सिंस का प्रयोग करेंगे, S I N C E, since morning, M O R N I N G, ठीक है। अगला है बच्चे एक जुलाई से पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर भी निश्चित समय है क्योंकि एक जुलाई कैलेंडर की फिक्स डेट होती है, तो यहाँ पर हम करेंगे children, C H I L D R E N, children. अब यहाँ पर बहुवचन है बच्चे, तो have been, children have been. अब पढ़ना की है रीड, इसमें I N G जोड़ेंगे। अब कब से पढ़ रहे हैं बच्चे, एक जुलाई से, तो एक जुलाई, जुलाई जो है अनिश्चित समय है, तो यहाँ पर लगाएंगे सिंस, सिंस फर्स्ट जुलाई कर सकते हो या एक जुलाई कर सकते हो, तो मैं कर देता हूँ फर्स्ट जुलाई, ठीक है। अगला है मैं दो बजे से टीवी देख रहा हूँ, ये भी निश्चित समय है क्योंकि दो घड़ी में बजते हैं, तो इसको करेंगे आई, और आई जो है बहुवचन के अंदर आती है, तो आई के साथ में लगाएंगे have been, I have been, I have been. अब देखना की है, वैसे सी है लेकिन टीवी देखना के लिए, मैच देखना के लिए आप वॉच लगाएंगे, तो यहाँ पर करेंगे watch, W A T C H, इसमें I N G जोड़ेंगे, वॉचिंग टीवी। कब से देख रहे हैं, दो बजे से, तो इसमें भी सिंस आएगी, सिंस टू ओ क्लॉक, बजना की है ओ क्लॉक, ठीक है। अब यहाँ पर एक उदाहरण और है जो एक वचन का है, मोहन दो हज़ार बीस से जयपुर में रह रहा है, तो ये भी निश्चित समय है क्योंकि दो हज़ार बीस कैलेंडर की फिक्स, अ, डेट होती है, अ, या ईयर होता है, तो यहाँ पर मोहन एक वचन है तो करेंगे हम मोहन। अब यहाँ पर मोहन एक वचन है तो हैज़ बीन लगाएंगे, मोहन हैज़ बीन। अब रहना की है live, L I V E, लेकिन I N G जोड़ते हैं तो ई को हटा देंगे हम, I N G, ठीक है। लिविंग कहाँ पे, इन जयपुर। अब कब से रह रहा है, दो हज़ार बीस से, तो दो हज़ार बीस फिक्स डेट है, तो यहाँ पे लगाएंगे सिंस, सिंस दो हज़ार बीस को हम ऐसे ही लिख देते हैं, ठीक है। तो इस तरह आप present perfect continuous tance बना सकते हो। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके channel को जरूर subscribe कर लें ताकि हर video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।